इसमें place values लिखनी है all digits की तो इसमें सबसे परे easy होता है कि आप पता है यह units होते है ठीक है और यह 10s होते है और यह जो हमारे पास position है यह 100 की है यह हमारे पास 100 है तो आपने इसकी जब place value लिखनी है तो यहां से start करना 100 से तो इसकी हमारे पास जो value आती है वो होगी हमारे पास का मताबर यह 200 है क्योंकर यह 200 है यह 8 10s है तो यह होज़ेगा 80 इसलिए कि इसके बाद जो one zero तो यह भी कह सकते है वो यह nine units है तो यह होज़ेगा हमारे पास simple nine तो क्योंकर units के साथ कोई zero नहीं लगाते है इसके बाद 80 और प्लस 9 अस्ता यह कोशे कम्प्लीट होता है